तो मेरे सामने जो गाड़ी आप देख रहे हैं, जी हाँ, वो i10 है और आप सोच भी नहीं सकते इस गाड़ी के अंदर इस तरीके का मॉडिफिकेशन किया गया है। ये आप देख सकते हैं कि पूरा का पूरा लुक की चेंज कर दिया गया है और लाइट्स वगैरह सारी चीज़ें निकाल के और इसको एक नया स्पोर्ट्स लुक दिया गया है। ये आप देख सकते हैं फ्रंट लुक कुछ इस तरीके का आपको देखने के लिए मिलेगा, जिसके अंदर गाड़ी का ओनली फ्रेम फ्रेम यूज में लिया गया है, साथ में बोनेट और उसकी छत वगैरह यूज में लेके बाकी अधिकतर हिस्सा गाड़ी का चेंज कर दिया गया है। टोटली पूरी की पूरी इस गाड़ी को स्पोर्ट्स कार बना दी है ताकि कोई भी अगर इस गाड़ी को देखे तो देखता ही रह जाए। या आप देख सकते हैं फ्रंट से कुछ इस तरह का लुक आपको देखने के लिए मिलेगा, जिसके अंदर ग्रिल्स और लगाई गई है ये ब्लैक कलर की, साथ में बार लाइट्स, प्रोजेक्टर, हेडलैम्प्स वगैरह भी आपको देखने के लिए मिलेगी। किसी भी एंगल से ये आपको हुंडई की 2013 मॉडल और i10 गाड़ी नहीं लगेगी, आप देख सकते हैं। और ये सबसे जो मेन चीज़ ये है गाड़ी की, ये बोनेट देख लीजिए आप, इसमें भी थोड़ा कस्टमाइज करके इस बोनेट के अंदर डिज़ाइन डाल के और कुछ इस तरह का लुक दिया गया है। प्रोजेक्टर हेडलैम्प आप देख सकते हैं और किस तरीके का लुक है फ्रंट। आप भी कमेंट करके बताइए क्या कौन से एंगल से और ये i10 आपको लगती है। फिर मैं आया हूँ आपको लेकर रियर के अंदर। रियर के अंदर गाड़ी एकदम मतलब एरोडायनेमिक शेप पे बनाया गया है, साथ में लुकिंग बहुत ही शानदार है। और जो सबसे मेन चीज़ इसका जो साउंड है वो बहुत ही शानदार आकर्षक है। गाड़ी का जो साउंड है वो इसमें ड्यूअल एग्जॉस्ट लगाया गया है और जो पूरी की पूरी जो फीलिंग आएगी वो आपको फेरारी वाली ही आएगी। पीछे फिर उसके अलावा टेल लैंप है वो राउंड कलर की लगाई गई है जो दिखने के अंदर काफ़ी अच्छी है। और जो स्पॉइलर है वो काफ़ी ऊंचा रखा गया है और ये आप देख सकते हैं इतना ऊंचा स्पॉइलर किसी भी गाड़ी के अंदर नहीं लग सकता। इस गाड़ी को प्रॉपर और स्पोर्ट्स कार बनाया गया है, ये आप देख सकते हैं। बहुत ही शानदार ये गाड़ी है और रियर लुक काफ़ी अट्रैक्टिव है। अभी मैं आपको ले आया हूँ गाड़ी के साइड लुक के अंदर। साइड का जो लुक है वो कुछ इस तरीके का आपको देखने के लिए मिलेगा। क्या गजब का लुक है, गजब की स्टाइल है। साइड की जो अलॉय व्हील्स है वो काफ़ी शानदार है, साथ में गाड़ी का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो काफ़ी अच्छा कर दिया गया है। अराउंड 240 mm इस गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस किया गया है, जिसकी वजह से ये ऑफ रोड के अंदर और कहीं पर भी जा सकती है। गाड़ी काफ़ी ऊंची लगती है साइड से और साथ में आगे से भी। और सबसे जो मेन इसकी जो यूनिक चीज़ आपको देखने के लिए मिलेगी वो इसके डोर्स है। जो फ्रंट के जो डोर्स है उसके ऊपर आप डिज़ाइन देख सकते हैं किस तरीके से फ्लैट डोर नहीं है, इसके ऊपर एक डिज़ाइन बनाई गई है जो काफ़ी अच्छी लग रही है और ये आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी है। अभी मैं इस गाड़ी को मॉडिफिकेशन करवाने का जो खर्चा है वो पूरे के पूरे साढ़े सात लाख रुपए पड़े हैं।
ये आप देख सकते हैं साढ़े सात लाख रुपए के अंदर ये स्पोर्ट्स कार बनी है। आपको कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइए।